नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। जिस दिन दस रुपए का सिक्का इस पौधे के पास दबा दिया, उस दिन से जेब और घर करोड़ों की दौलत से भर जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि धन आकर्षण के लिए किस प्रकार आप अदृश्य शक्तियों की सहायता ले सकते हैं। अगर किसी भी व्यक्ति के जीवन में धन की परेशानी हो जाए या बढ़ जाए तो वह अगर कर्ज में भी डूब जाए तो उस व्यक्ति के लिए यहीं पर बिल्कुल नरक जैसा जीवन हो जाता है। और जिसके साथ भी ऐसी स्थिति हो जाती है, उसके घर में ग्रह क्लेश हो जाना, लड़ाई झगड़े बढ़ जाना और स्वाभाविक हो जाता है। और यह सब बुरी हालत केवल शुक्र ग्रह के कारण होती है, यानी कि शुक्र ग्रह अगर कमजोर हो जाए तो दुष्प्रभाव देने लग जाता है, तो उस व्यक्ति के जीवन में कर्ज इतना ज्यादा बढ़ जाता है और उस के पास धन की परेशानी नियमित रूप से यानी कि बनी बनी ही चली जाती है। फिजूल खर्च बहुत हो जाते हैं, बहुत बढ़ जाते हैं और जाने अनजाने ही सही आप कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिनके कारण धन हानि शुरू हो जाती है। शुक्र ग्रह बेकार हो जाता है, कर्ज बढ़ जाता है, फिजूल खर्च बढ़ जाता है। तो आज के इस वीडियो में मेरे प्रिय मित्रों बहुत ही ज्यादा खास उपाय के बारे में बताएँगे कि जिनको अगर आप करेंगे तो निश्चित ही धन की सभी परेशानी तो समाप्त होती ही है, इसके साथ ही साथ माता लक्ष्मी जी की खास और विशेष कृपा हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा बन जाए तो इस वीडियो को लाइक करके और अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर करिएगा। शेयर करेंगे तो माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा आपके ऊपर भी बनी रहेगी। साथ ही दोस्तों, इस चैनल से जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो दोस्तों बता दें कि जब भी कोई व्यक्ति पर्स में या अलमारी में अपने पैसों को रखता है तो ऐसे में बिना ध्यान दिए गंदे हाथों को पैसे पर लगा देता है। तो आपको बता दें कि कभी भी झूठे हाथ, अगर आप खाना खा रहे हैं तो झूठे हाथ या गंदे हाथ पैसों पर बिल्कुल भी न लगाएँ। जिस चीज के लिए आप बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, इतनी कोशिशें करते हैं और उसी चीज का अगर आप सम्मान ही नहीं करेंगे तो वह चीज आपकी जिंदगी से फिर खत्म हो ही जानी है। तो अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की खास और विशेष कृपा आप पर हमेशा बनी रहे तो मेरे प्रिय मित्रों, जो भी पैसे पर्स में आप रखते हैं, अलमारी पे रखते हैं, तो आप अपने अलमारी में रखते हैं, कहीं भी रखते हैं, जेब में रखते हैं, पर्स में रखते हैं, उनको बिल्कुल भी यानी कि माता का स्वरूप मानकर आपको उन्हें छूना चाहिए। इस बात का हमेशा आप ध्यान दें। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में यानी कि धन की कमी कभी ना हो, धन की बरकत हमेशा हो और करोड़ों का धन आपके घर में हमेशा बना रहे, तो आप जब भी आप पैसे के छूते हैं तो जय मां लक्ष्मी का स्मरण करके ही छुएं, इससे धन के स्रोत हमेशा बने रहते हैं। दोस्तों बता दें कि शाम को सूरज ढलने के बाद किसी को भी आप उधार ना दें, क्योंकि जो भी आप उधार देंगे वह आपको यानी आपके पास लौटकर वापस मिल नहीं पाएगा और अगर मिल भी जाएगा तो वह फिजूल खर्च में चला जाएगा। यह सब बातें हैं जो बहुत सारे लोगों को यानी कि पता भी रहती हैं और पता नहीं भी रहती हैं। ऐसे में क्या होता है कि इन्हीं कारणों से धन हानि, फिजूल खर्च बढ़ जाते हैं। सूरज ढलते समय आपको किसी को भी कभी भी बिल्कुल भी पैसे नहीं देना है। इसी के साथ इस बात का ध्यान रखें कि जब आप किसी को पैसे देते हैं और अगर आप यह चाहते हैं कि जो पैसा आप किसी को दे दें और दुगनी तेजी से दस गुना होकर आपके पास वापस मिले, तो आप चाहे तो आप कुछ भी सामान खरीद रहे हैं, कुछ भी आप ले रहे हैं, जितना भी ज्यादा आप खर्च करेंगे उतना ही तेजी से दस गुना अधिक आपका धन बढ़ने लग जाएगा। तो उसके लिए आपको करना क्या है कि जब भी आप खर्च करते हैं, किसी को पैसा देते हैं, तो अपने सीधे हाथ से पैसे देते हैं, अपने मन ही मन में आपको पांच बार यानी कि माता लक्ष्मी जी का स्मरण करके ही दें। माता लक्ष्मी जी का स्मरण करेंगे तो इससे आपके पास वापस धन फिर से आएगा। और आपको एक लकी नंबर बताते हैं, इस नंबर को स्मरण करके अगर आप देते हैं तो वापस माता लक्ष्मी जी आपके घर में आ जाएंगे। लकी नंबर है दोस्तों इलेवन, यानी कि ग्यारह नंबर को, यानी कि आप आंखें बंद करके सबसे पहले आप ग्यारह नंबर को अपने मन में यानी दिमाग में सोच लें, उसके बाद पैसे आप किसी को दे सकते हैं। इस क्रिया को शुरू करेंगे अगर आप तो दुगनी तेजी से दस गुना लेकर वापस पैसा आपके पास मिलने लगता है। यह कुछ ऐसे क्रियाएं हैं जिन्हें अगर आप करेंगे तो दोस्तों फिजूल खर्च बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। जो फिजूल खर्च थे, क्योंकि देख, देखिए दोस्तों बहुत सारे लोगों के यह समस्या बनी रहती है कि उनके जीवन में धन तो आता नहीं है और खर्च इतने अधिक बढ़ जाते हैं कि इन्हें अपने खर्च चलाने के लिए भी उधार लेना पड़ता है, और जब वह उधार ले लेते हैं तो तेजी से कर्ज में डूबने लग जाते हैं और कर्ज को वो चुका ही नहीं पाते। इसी तरह से बिल्कुल नरक जैसा जीवन उनका हो जाता है। तो दोस्तों मेरे प्रिय मित्रों, आप इस बात का ध्यान रखें कि अगर आपको किसी से भी उधार लेना है, कर्ज लेना है, तो आपको यानी कि इलेवन ग्यारह नंबर अपने दिलो दिमाग में बिठा लेना है और सोचते हुए और माता लक्ष्मी जी का भी स्मरण करते हुए किसी को भी आप दें तो कर्ज से जो उधार लिया है, जिससे अगर आपने पैसा दिया या लिया तो कर्ज जो भी आप लेंगे, जो भी उधार लेंगे, उससे बिल्कुल भी हानि आपको नहीं होगी और कर्ज भी चुका पाएंगे। इस बात का आप ध्यान रखें कि मंगलवार के दिन और शनिवार के दिन भूल कर भी किसी को ना तो उधार दें और ना ही उधार लें, क्योंकि ये दोनों दिनों में अगर आप कर्ज लेते हैं, उधार लेते हैं, तो इससे आपके जीवन में दुर्भाग्य निश्चित ही शुरू हो जाता है। यह चीजें इतनी खास है दोस्तों कि जब भी आप इस तरह के करेंगे तो निश्चित ही आपके जीवन में बदलाव शुरू हो जाएगा। और दोस्तों, हम अपने चैनल में आपको खास चीजें बताते हैं, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि अदृश्य शक्तियों से धन आकर्षण भी शुरू हो जाए, यानी धन का जो आकर्षण है वो आपके घर में आनी शुरू हो जाए, तो आपको केवल इतना करना है कि किसी भी दस रुपए का सिक्का या आप पांच रुपए का सिक्का नहीं है तो एक रुपए का भी सिक्का, दस रुपए का सिक्का लेंगे तो ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, पांच का लेंगे तो उससे आधा मिलेगा, एक का लेंगे तो उसका आधा मिलेगा। यानी सीधी सीधी सी बात है दोस्तों कि अगर लाखों में खेलना है, करोड़ों में खेलना है तो दस रुपए का सिक्का जरूर लें। दोस्तों, इस सिक्के को क्या करना है कि आपको चालीस दिनों तक अपने जेब में रखना है, यानी कि यह दस रुपए का सिक्का हो या पांच रुपए का सिक्का हो, अपने जेब में रख लेना है। किसी भी तरह से चौबीस घंटे यह सिक्का आपके पास होना चाहिए। जहां भी जाएं इसे लेकर जाएं, अपनी जेब में रख लें, रात को तकिए के नीचे रखकर सोएं। हमेशा ही इस तरह से चालीस दिन तक आपको इस सिक्के को, दस रुपए के सिक्के को आपने पास ही रखना है। ऐसा करने से जितने भी आपका दुर्भाग्य है, जितने भी धन की परेशानी है, कर्ज की समस्या है या कोई भी आपको कर्ज के कारण परेशान करता है, जितने भी ऊर्जाएं निगेटिव ऊर्जाएं हैं, यह दस रुपए का सिक्का जान लेगा और पकड़ लेगा। इस तरह से रखने से सिक्के में आपकी ऊर्जाएं समाहित होने लग जाती है, क्योंकि इस दुनिया का सबसे बड़ा खेल ये यही है कि ऊर्जाओं का ही खेल होता है। तो आपको ऊर्जाओं के माध्यम से अदृश्य शक्तियों को फिर से मदद करने लग जाती हैं धन आकर्षण करने के लिए। तो दोस्तों, आपको केवल इतना करना है कि चालीस दिनों तक कोई भी सिक्का अपने जेब में अपने आसपास रख ले और उसके बाद उस सिक्के को किसी को, यानी किसी भी पूर्णिमा के दिन आप चाहे तो आंकड़े के पौधे के पास रख दें, या अगर नहीं है तो आप क्या करें कि पीपल के वृक्ष के नीचे जहां जड़ है उसके नीचे आपको दबा देना है। और दोस्तों, दबाने के बाद उसके ऊपर थोड़ा सा कच्चा दूध डाल दें और हो सके तो आप थोड़ा चावल और काला तिल डाल दें। दोस्तों, इससे आपके जीवन में तमाम सकारात्मक ऊर्जाएं बढ़ेंगी, धन दौलत बढ़ेगा, आपके घर की गरीबी दूर होगी और माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि बनी रहेगी। जीवन में धन की कमी नहीं आएगी। जीवन में आप इतना ज्यादा धन प्राप्त करेंगे, करोड़ों से खेलेंगे, कर्ज से मुक्ति मिलेगी, नौकरी व्यवसाय दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे, धन के यानी कि आपके पास अंबार लगेगा, दौलत ही दौलत आपके पास हो जाएगी। तो मेरे प्रिय दोस्तों, यह जानकारी अगर आपको खास लगी हो और अगर आप चाहते हैं माता लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आपके ऊपर बनी रहे तो कमेंट सेक्शन में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखा और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करिए। जय।